दोस्तो Google Photo आज कर जितने भी फोन आ रहे हैं उन सब फोनों के अंदर में Google Photo एप्लेकरशन दिया हुआ होता है लेकिन इस Google Photo एप्लेकरशन की चार ऐसी सेडिंग है दोस्तो जिसको अगर आप आज बंद कर देते हैं तो आपकी जो फोन की बैटरी जो ज़ल्ड समाफ्त हो जात जो सेटिंग हर कोई ओन करकर रख देते हैं जिन्हें पता नहीं होता है जिससे आपकी फोन की बैटरी और आपका जो फोन का इंटरनेट है बहुत ही जल्द समाप्त हो जाता है इसमें तीसरे नमबर की सेटिंग है दोस्तों वह सेटिंग बहुत ही पाउरफुल है हर किसी को आप लोगों को यही बताएंगे गुगल पौडव एप्लीकेशन के अंदर में वह चार ही डिन सेटिंग है जिसे हमें अपने फॉन के अंदर में बंद करका प्रकर चाहिए तो दोस्तों यह समय नवेश करते हुए वीडियो को करते हैं श्टार्ट अगर आप इस तरीके की वीडियो देखना चाहते हैं तो अगर आप छानल को जुरूर सब्सक्राइब कर लेजे और वीडियो को संद आए तो वीडियो को श्टार्ट करते हैं यह हर फोन के सांथ में आता है पर चार ऐसी सेटिंग जो है लोग on करकर रखते हैं यानि कि जब यह application आता है तो ही on रहता है इसको यदि आप on रखते हैं तो बैटरी बहुत जल्द समापत होगी internet भी जल्द ही समापत होगा तो इसको वंद करना है क्या करना है ध्यान से अब देखिए दोस्टों जैसी गूगल फोटो अप्लिकेशन आप open करते होंगे तेहां पर एक चीज देखते होंगे कि जैसी मैंने फोटो इस गूगल फोटो अप्लिकेशन को पेन किया तो यह बीडियो आटोमेटिक देखिए प्ले हो गई थोड़ा साइधर स्क्रोल करे लिए आपको एक सेटिंग करनी होगी इस सेटिंग को यदि आप कर लेते हैं तो यह जो वीडियो बैग्राउंड में चल रही है यहां बंद हो जाएगी उसके लिए आपको क्या करना है कि यहां पर जोगो दिख रहा है इस लोगो पर आपको टैप करना है यहां फोटो अपसर मिलेगा वीडियो और यहां पर आपको मोशन फोटो का आपको इस दोनों बटन को यहां पर सिंप्ली आफ कर दिना है इसको आफ करने से क्या होगा कि अब ध्यान से देखिए जो यह बैग्राउंड में वीडियो को प्ले कर रहा था देखिए यहां पर जहां पहली गूगल फोटो की पहली सेडिंग अब हम आप लोगों को गूगल फोटो की दूसरी सेडिंग बताती हैं दूसरी सेडिंग भी ध्यान से देखिए दूसरी सेडिंग के लिए दोस्तों आपको अपने गूगल फोटो अपलीकेशन पर आ जाना है और यहां जो लोगों है इस पर क्या देखेंगे कि बैक अफ फोटो एंड वीडियो फ्रॉम डिवाइश टो यूर गूगल एकाउंट यहां बटन होगा यह ओन है इसको आपको सिंपली बंद कर देना है इसको बंद करने से आपको फायदा क्या होगा अगर इसको आप ओन रखते हैं होने से ओन होने से क् कि आपके फोन में जब भी कोई फोटो वीडियो आपके फोन में कोई निव निव आप चाहे डाउनलोड करते हैं या आपको वार्षप द्वारा कोई भेजता है तो यह गूगल फोटो उसको बैक अफ ले लेता है और इस फोटो वीडियो को एक फायल कॉंपी कर देता है यह फोटो इस अफ में सेव होता है आपका एन नेट और भी पैटरी अंदर ही अंदर समाब तो होती है और आपको पता नहीं होता है तो यह बैक अप को अब तब लियांवा चाहते है तो इस वाक अप को आप इस समय शॉटश करेज जब आपके फोन को वाई फाई से एकने तो यह श्रीफ Wi-Fi के समय में आप इसको on करें अगर इस तरीके से on रखेंगे तो आपके फोन का इंटरनेट और आपके फोन का जो है बैटरी दोनों जल्द ही समाप्त होगा अब हम बात करते हैं तीसरी सेटिंग की तीसरी सेटिंग भी बहुत ही कमाल की है तीसरी सेटिंग के लिए आपको क्या करना है ध्यान से देखिए तीसरी सेटिंग के लिए आपको इसी Google फोटो एपलिकेशन पर आना है यहां जो लोगो है इस लोगो पर टिलिक करना है आपको यहाँ पर partner sharing का एक option देखने को मिलेगा यहाँ पर कुछ partner sharing इस परकार का all photo पर click होगा तो आपको यहाँ पर क्या करना है ध्यान से देखिए इस partner sharing को यहाँ से हटा देना है अगर इसको आप नहीं हटाते हैं नहीं remove करते हैं तो यहाँ पर क्या होगा कि जैसे कि आपके WhatsApp पर म देगा उससे आपको क्या होगा दोस्तों कि आपकी phone की बैटरी और आपका internet दोनों ही समापत होगा अगर आपने किसी को partner sharing में partner बनाया है तो आपको यहाँ से Partner sharing को remove करना होगा यहाँ पर देखिए remove partner लिखा हुआ है तो आपको यहाँ पर remove करना होगा या हम इसलिए बनाते हैं दोस्तों हम किसी को भी अपना पार्टनर बना लेते हैं जैसे हम अपने घर का कोई फोन होता है उसके जीमेल को पार्टनर बना लेते हैं या कोई अपना दोस्त होता है जिसको हम पार्टनर बनाते हैं जैसे कि हमारे फोन पर जितना भी फोटो अगर आए तो उसको हम फोटो को share कर दे तो हम क्या करते हैं कि डारेक्टली उसके Gmail को यहां पर डाल देते हैं कोई भी हमारे पास फोटो आएगा तो अपने दोस्त पर भी यह share हो जाएगा इसलिए हम यहां पर पार्टनर बनाते हैं अगर आप लोगों ने पार्टनर बनाया है तो यहां पर रिमूब पार्टनर पर क्लिक करकर इसको रिमूब कर दिजे इसको रिमूब करने से दोस्तों क्या होगा कि जो भी आपकी पार्टनर थे और रिमूब हो जाएगा और अब कोई भी फोटो वीडियो आपके फोन पर आएगा तो वह दूसरा पार्टनर के पास नही बचा सकती है वह कौन सी सेटिंग है उसके लिए आपको अपने इसी फोटो अप्लिकेशन पर आना है इसी लोगों पर क्लिक करना है इसी फोटो सेटिंग पर क्लिक करना है जैसी क्लिक करेंगे तो यहाँ पर तीसरे नमबर में एक आप्सन होगा नौटिफिकेशन इसके उप होता है कि आपकी फोन की बैटरी अंदर ही अंदर कंजीव होती है और आपको पता नहीं चलता है इस नोटिफिकेशन से आपको कोई फायदा नहीं है आप इन सारे notification को बंद करकर रखे जिससे आपकी phone की बैटरी अच्छी चले अगर अपनी phone की बैटरी live को अच्छा चलाना चाहते हैं तो इन notification को बंद करकर रखे तो दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आप लोगों को इसी google photo application की चार hidden setting को बारे में बता रहे थे जिसे आप बंद करकर रखते हैं तो आपकी phone की battery और आपका internet बहुत ही अच्छा चलेगा एक बार इस setting को आप जरूर ट्राई कीजिएगा तो वीडियो में इतना ही वीडियो helpful लगी तो वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और ऐसे ही tips and trick देखने के लिए हमारी चैनल को अभी तक सस्क्राइब नहीं किये हैं तो चैनल को भी जरूर सस्क्राइब करे लीजिएगा मिलेंगे नेक्स वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई